Hello दोस्तों, आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचे। आज हम बनाएंगे फिश पकौड़ा कुछ नए तरीके से, तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं।
मछली लिए हैं, अब इसमें एक चम्मच हल्दी डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच नमक डाल देंगे। अब इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। प्यासा मछली लिए हैं, साफ कर लिए हैं, हल्दी नमक इसमें मिक्स कर दिए हैं। मिक्स हो चुका है। चलते हैं अब मछली तलने। कढ़ाई गरम हो गया है, अब इसमें आधा कप तेल डालेंगे मछली तलने के लिए। तेल को अच्छे से गरम कर लेना है। तेल गरम हो गया है, अब मछली को तेज आंच में फ्राई करेंगे। पलट पलट कर चारों तरफ से मछली को फ्राई कर लेंगे। मछली को हमेशा गरम तेल में फ्राई करना चाहिए। मछली सुनहरा कलर का हो गया है, अब इसको निकाल लेंगे। इसी तरह सारे मछली का फिश फ्राई कर लेंगे। दो बड़ा चम्मच बेसन लिए हैं, इसी में एक चौथाई चम्मच हल्दी डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। इसी में एक अंडा फोड़कर डाल देंगे। अब इसको मिक्स कर लेंगे।
इसी तरीके से एक गाढ़ा बैटर बना लेना है। अब पकौड़े तलेंगे। फ्राई करी हुई फिश को बेसन में लपेट लेंगे, ऐसे अच्छे से लपेट कर। तेल गरम हो चुका है, अब पकौड़े तल लेंगे। धीमे आंच में पकौड़े तलना है क्योंकि हम मछली को फ्राई कर चुके हैं। उलट पलट कर दोनों तरफ से पका लेना है। अब इसको निकाल लेंगे। इसी तरह पकौड़े तलना है। एक ही मिनट में पकौड़े तल जा रहे हैं। मछली का पकौड़ा बहुत जल्दी तैयार हो जाता है, ध्यान रखना चाहिए। सारे हमारे मछली पकौड़ा तैयार हो गया है। आप भी इस विधि से ज़रूर बनाएं और हमें कमेंट करें कि हमारी रेसिपी कैसे लगी।
हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।